जयपुर की हल्की गुलाबी सर्दी की सुबह शुक्रवार को केसरिया रंग में रंगी नजर आई। एयरपोर्ट से लेकर शपथ ग्रहण स्थल तक पूरे जयपुर शहर को भारतीय जनता पार्टी ने केसरिया रंग में रंग दिया था। इसी माहौल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में बीजेपी में एक साधारण कार्यकर्ता के रूप में अपना राजनीतिक जीवन शुरू करने वाले bhajanlal sharma अपने पचपनवें जन्मदिन पर Rajasthan के चौदहवें मुख्यमंत्री के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली। शपथ ग्रहण समारोह में भारी संख्या में न सिर्फ Rajasthan बल्कि अलग-अलग राज्यों से भी लोगों ने हिस्सा लिया। क्या कुछ लोगों की राय रही, आइए आपको सुनाते हैं।
Rajasthan के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में हम इस समय खड़े हैं। अभी कुछ ही देर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर पदार्पण किया है और कुछ ही देर बाद मुख्यमंत्री bhajanlal sharma और दो उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और बैरवा जी को यहाँ पर शपथ दिलाएंगे। कुछ लोग हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, एक बुजुर्ग महिला भी है, उनसे भी जानेंगे। माता जी, आज भजनलाल जी के शपथ ग्रहण में आप यहाँ पर आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी अभी आए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
जय श्री कृष्ण। मोदी साहब जैसे नेता आज दिन तक विश्व में न तो हुए हैं न होंगे। और मोदी साहब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सबसे पहला सुरक्षा, दूसरा विकास और तीसरा हर कार्य में महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए और हर तरफ से विश्व में हर जगह दोस्ती करना और अपना नाम रोशन करना भारत में, ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
Rajasthan के जो मुख्यमंत्री अब जो बनेंगे bhajanlal sharma जी, उनसे क्या कुछ आशाएं और अपेक्षाएं हैं?
हमें पूरी आशा है और पूरी आशा पे खड़े उतरेंगे। ये सच्चे वैष्णव हैं और ये सुरक्षा में भी अच्छा काम करेंगे और सफलता हर चीज में इनको भगवान देंगे और विकास भी बहुत अच्छा करेंगे।
अब मैं विनम्र निवेदन कर रहा हूं मुख्य सचिव महोदया श्रीमती उषा शर्मा जी
बहुत सरल स्वभाव है और बहुत अच्छे हैं।
तो आपने देखा Rajasthan की एक बुजुर्ग महिला है, इनका साफ तौर पर कहना है न सिर्फ ये भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसक है, बल्कि भावी मुख्यमंत्री भजनलाल जी की भी ये प्रशंसक है।
से कि वो शपथ ग्रहण कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं, संचालन।
इनका साफ तौर पर कहना है कि नेतृत्व में अब Rajasthan नित नई प्रगति की ओर अग्रसर होगा। कुछ और लोग भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है, उनसे भी जानना चाहेंगे। मैम, अभी अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर आए हैं और भजनलाल जी का शपथ ग्रहण समारोह है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हम सभी बहुत ही उत्साहित हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी भजनलाल जी शर्मा के साथ साथ में अभी सभी शपथ ग्रहण करेंगे। Rajasthan एक नया अध्याय शुरू करने जा रहा है। हम, हम लोग सभी आशा करते हैं कि जिस तरह से पिछली सरकार में कुशासन रहा है उससे सब सभी को मुक्ति मिलेगी और जो Rajasthan में सुचारू रूप से कानून व्यवस्था सुचारू रूप से होगी, महिला अत्याचारों से मुक्ति मिलेगी और जो ये तुष्टिकरण की जो राजनीति है उन सबसे मुक्ति मिलेगी और डबल इंजन की सरकार के साथ में Rajasthan विकास के पथ पर अग्रसर होगा।
सर, लगातार बीजेपी ने अपने पूरे इस प्रचार प्रसार के दौरान एक चीज पर विशेष बल दिया था कि डबल इंजन की सरकार अगर Rajasthan में आएगी तो विकास भी डबल स्पीड से होगा, और आज डबल इंजन की सरकार ने विधिवत रूप से शपथ ग्रहण कर ली है, क्या कहना चाहिए?
मैं सबसे पहले तो मोदी जी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने चुनाव का मैनेजमेंट इतना अच्छा किया और एक ऐसे लोगों को चुन के आज उन्होंने विधानसभा में भेजा है। Rajasthan के जो मुख्यमंत्री हैं वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच में से हैं, तो वो सबसे बढ़िया मौका चीज़ है। दूसरी चीज़ दिया कुमारी जी जो जो उन्होंने लाए हैं उप मुख्यमंत्री, तीसरे हैं प्रेमचंद जी, तो ये तीनों ही जो है चौंकाने वाले नाम हैं। इसके अलावा जो आपने बात की डबल इंजन की, अब मैं Rajasthan की जनता को अपनी तरफ से, मैं गुंजन वशिष्ठ हूँ, संभाग प्रभारी हूँ, मीडिया का काम देख रहा हूँ संगठन में, मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ और विश्वास दिला सकता हूँ कि वास्तव में जो मोदी जी ने कहा है वो करके दिखाया है। गारंटियों को आप देख सकते हैं, 370, राम मंदिर, ये सब गारंटियों में शामिल थी और जो गारंटियां मोदी जी ने आज दी हैं, जो इस Rajasthan के चुनाव में, इस चुनाव प्रचार में दी है, वो सभी पूरी होगी। हमें पूर्ण विश्वास है और आपका साथ चाहिए, हम इनको पूरा करेंगे।
और जाहिर सी बात है कि Rajasthan के इस नए मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में अलग-अलग राज्यों से भी कई लोग आए हैं, उत्तर प्रदेश से भी कुछ लोग हमारे साथ हैं यहाँ पर। क्या कुछ कहना चाहेंगे सर?
मैं यही देख रहा हूँ कि हमारी जो सेकंड लाइन है उसको नेतृत्व ने नेतृत्व सौंप दिया। बीस दो हजार सैंतालीस का जो लक्ष्य है वो हमको सामने दिख रहा है। मेरी भी सत्तर साल उम्र हो रही, चालीस साल में अमेठी से खाली करा पाया था कांग्रेस की सीट। आज मैं इसीलिए आया था कि जो सेकंड लाइन है हमारी वो हमको जो है नेतृत्व देगी और बीस हजार बीस सौ सैंतालीस का जो भारत का लक्ष्य है वो पूरा होगा।
जैसे उत्तर प्रदेश में हम कह सकते हैं डबल इंजन की सरकार काम कर रही है, वहां पे अपराधी थर थर कांपते हैं यो, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। कहीं ना कहीं Rajasthan में भी आवाज उठ रही थी कि योगी जी का बुलडोजर यहाँ पर भी चले, उससे लेकर अब आपको क्या लगता है Rajasthan में भी अब डबल इंजन की सरकार है?
डबल इंजन की सरकार जहां भी रहेगी अपराध और अपराधी नेस्त नाबूद हो जाएंगे, चाहे योगी जी होंगे चाहे भजन लाल जी होंगे। व्यक्ति बदल सकता है लेकिन जो हमारा संवैधानिक दायित्व है उसका निर्वहन हमारा मुख्यमंत्री बढ़िया करेगा और दिखाई पड़ेगा कि अपराधी प्रदेश छोड़ देंगे या उनको जो नेस्त नाबूद कर दिया जाएगा। यही मेरा विश्वास है।
आ, भाई साहब कहाँ से आए हो आप?
मैं धोत सीकर से आया हूँ, राजेंद्र सिंह शेखावत शाहपुरा और Rajasthan शहीदों के लिए काम करता हूँ। मेरा बनने वाली सरकार से पहला छोटा सा आग्रह है कि पत्नी पसंद की हो सकती है, माँ पुण्य से मिलती है, तो शहीदों के माता पिता को तीस हजार पेंशन मिले और पेपर चोरी के जो भी प्रकरण है उन सबको पूर्ण निष्ठा के साथ सुलझाएं और युवाओं को रोजगार दें। और डबल इंजन की सरकार बनने के बाद में Rajasthan के विकास के पथ का पहिया वो दुगुनी गति से दौड़ेगा। और मोदी जी जब दिल्ली से रवाना हुए तो उनसे पूछा गया कहाँ जा रहे हो, तो उन्होंने कहा इधर प्रयाग ने गंगा सागर, इधर न रामेश्वरम काशी, कहाँ किधर है तीर्थ तुम्हारा, कहाँ चले तुम सन्यासी। तो मोदी जी ने कहा मुझे न जाना गंगा सागर, मुझे न रामेश्वरम काशी, मैं लेने जा रहा हूँ वीरों की पदधूल, वहीं हमारे दीप जलेंगे, वहीं चढ़ेंगे माला फूल। तो मोदी जी के आदेश से जनता ने माला फूल पहना करके मोदी जी के चुने हुए व्यक्ति को आज मुख्यमंत्री पद की शपथ मोदी जी के सानिध्य में हो गई है। और मुख्यमंत्री जी अब अपनी कार्रवाई अपनी टीम के साथ में पूरे Rajasthan के भले के लिए करेंगे, ऐसी हमारी कामना है।
आप कहाँ से आए हो सर?
मैं जयपुर से ही आया हुआ हूँ।
अ, मैं सांगानेर क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ और जिस क्षेत्र से जो है हमारे जो है विधायक के रूप में हमने उनको चुन करके भेजा और आज जो है मोदी जी ने उनको जो है उस पद पे पहुँचा दिया है जिस पद पे हमें आशा भी नहीं थी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि मोदी जी ने भेजा है तो हमारे शर्मा जी जो है बिल्कुल ही ऐसा काम करेंगे कि अपने जो है राज्य में ही नहीं, अब देश में जो है एक Rajasthan का परचम लहराएंगे। क्योंकि एक छोटे से कार्यकर्ता से लेकर के जो सरपंच थे गांव में रहते हुए, सरपंच से लेकर के और ये पहली बार विधायक को एक छोटे से कार्यकर्ता से लेकर के आज जो है एक प्रदेश की कमान संभाली है और मोदी जी के नेतृत्व में बहुत अच्छा काम करेंगे।
ये कुछ लोग हैं और जो कि आज नए मुख्यमंत्री bhajanlal sharma जी के बारे में अपने विचार प्रकट कर रहे थे, और भी कुछ लोग हैं उनसे भी बात करें। कहाँ से आए सर आप?
मैं श्री माधोपुर तहसील से।
क्या आशाएं और आकांक्षाएं हैं नए मुख्यमंत्री से?
देखो, ये मोदी जी की नीति है, जैसे ये कांग्रेस में ऐसा नहीं होता। अब हमारे को बीजेपी कार्यकर्ता किसी को मालूम नहीं था, था कि भजन लाल जी मुख्यमंत्री बन जाए। ये बहुत ही अच्छा काम किया है मोदी जी ने। और हमारी तो एक ही मांग है, हमारे श्री माधोपुर से श्री जाबर सिंह जी खर्रा को कैबिनेट मंत्री बनाया जाए। जाबर सिंह जी खर्रा पूरे Rajasthan के अंदर ईमानदार और दिग्गज नेता हैं, हमारी तो यही मांग है। और मुख्यमंत्री के साथ उनको काम करने का मौका मिले। जय हिंद, जय भारत।
ये कुछ लोग हैं जो Rajasthan के अलग-अलग प्रदेशों से हैं, कुछ उत्तर प्रदेश से भी आए हैं और इन सभी लोगों की यही आशा और आकांक्षा है कि कहीं ना कहीं जो भी Rajasthan के नए मुख्यमंत्री bhajanlal sharma हैं, भले ही चुनौतियां उनके सामने कई होंगी, लेकिन ये तमाम लोग Rajasthan की जनता उनका पूरा साथ देगी और Rajasthan को एक नए, हम कह सकते हैं, एक नई दशा और दिशा प्रदान करेगी। कुछ और लोग भी मौजूद हैं। भाई साहब, कहाँ से आए हो आप?
मैं जोधपुर से आया हूँ, सरदारपुरा विधानसभा से।
आप तो पुराने मुख्यमंत्री के काफी आसपास के हो।
हाँ, आसपास के नज़दीक के ही हम।
जी, पुराने मुख्यमंत्री ने कैसा Rajasthan को छोड़ा है और नए मुख्यमंत्री से आप क्या चाहते हो?
देखो, पुराने Rajasthan के जो मुख्यमंत्री थे टोटल भ्रष्टाचार थे, पेपर लीक के मामले में हमारा Rajasthan अव्वल था, टोटली हर चीज़ में देखो तो हम पीछे रहे। तो अब हमारा जो नया मुख्यमंत्री है, सबसे पहले तो जिन्होंने ये गलत काम किए उन पे कार्रवाई करेंगे। जितने भी इन्होंने पेपर लीक किए, जितने भी भ्रष्टाचारी थे, उन पे हम पहले लगाम लगाएंगे। और हमारे जो नए मुख्यमंत्री है, हम नए विकास की नदियाँ बहाएंगे। अब।
तो ये कुछ लोग हैं जो Rajasthan के अलग-अलग प्रदेशों से आए हैं और भी कई लोग हैं जिनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे। कहाँ से आए भाई साहब?
भाई साहब जोधपुर से और मुख्यमंत्री जी के वार्ड से पार्षद।
क्या, क्या कहना चाहोगे?
भाई साहब बिल्कुल, हमारे जो भजन लाल जी ने, जो हमारे प्रदेश महामंत्री थे, तो जोधपुर के अंदर भजन लाल जी ने बहुत अच्छा काम किया, संगठन को अच्छा दिशा दिशा और दी और Rajasthan के विकास के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध हो गए।
तो इन सब लोगों का ये कहना है कि जो भी पुराने मुख्यमंत्री ने जिस प्रकार से, क्योंकि ये वहीं से ताल्लुक रखते हैं जहाँ से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आते हैं, तो इनका साफ तौर पर ये कहना है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जिस प्रकार से उनकी जो हम कह सकते हैं कि पूरी जो कार्यशैली थी उससे कहीं ना कहीं Rajasthan अपराध में नंबर वन हो गया था, महिला अपराध में नंबर वन हो गया था। अब इस कलंक को धोने की ज़रूरत है और <clears throat> इनका साफ तौर पर यह कहना है कि ये नए जो मुख्यमंत्री हैं उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर ये चलेंगे और जो भी चुनौतियां नए मुख्यमंत्री की राह में आएंगी Rajasthan को चलाने में, इसे एक नए प्रगति के पथ पर लाने में, उन तमाम चुनौतियों का ये मुख्यमंत्री के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर उनसे मुकाबला करेंगे और Rajasthan को एक नई दशा दिशा प्रदान करेंगे। भाई साहब, कहाँ से आए हो आप?
हम करौली जिले से आए हैं।
क्या कहना चाहोगे?
हमारी एक ही मांग है, नई सरकार का गठन हो चुका है, किरोड़ी लाल जी मीणा साहब को राज्य का गृह मंत्री बनाया जाए। जिस पाँच साल किरोड़ी लाल जी ने संघर्ष किया है इस पार्टी के लिए, इस राज्य के लिए, पाँच साल विपक्ष की भूमिका निभाने वाले एकमात्र बीजेपी में लीडर डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी थे। तो हमारी ये सरकार से यही गुहार है कि डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी को गृह मंत्री जैसा पद दे करके इस पार्टी को मजबूत बनाए, राज्य को मजबूत बनाए। जय।
कुछ और लोग हमारे साथ मौजूद। भाई साहब, कहाँ से आए हो आप?
मैं बीकानेर नोखा से आया हूँ।
क्या कहना चाहोगे?
भारतीय जनता पार्टी ने एक गरीब, किसान और निष्ठावान कार्यकर्ता को अपना सीएम बनाया है और वो सीएम भी ब्राह्मण है। लंबे समय के बाद किसी पार्टी ने सीएम ब्राह्मण को बनाया और ब्राह्मण जाति का जो व्यक्ति होता है वो सभी कास्टों को समावेश कर लाता है एक साथ, उसका कोई विरोध नहीं करता, वो सभी जातियों में अपना समाज से बैठाकर वो शासन अच्छी तरह चला सकता है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार भजन लाल जी को अपनी बड़ी जिम्मेवारी सौंपी, निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी में प्रत्येक कार्यकर्ता में इसका ऊर्जा का संचार और निश्चित आने वाले लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत से सरकार बनेगी।
Rajasthan की धरती रंग बिरंगी मानी जाती है। Rajasthan हम कह सकते हैं कि रंग बिरंगा प्रदेश माना जाता है। ऐसे ही रंग बिरंगी पगड़ी पहन के Rajasthan के परिवेश में एक हमारे साथ एक महोदय यहाँ पर मौजूद है। कहाँ से आए हो भाई साहब?
बांदीकुई से।
क्या कहना चाहोगे?
कहना ये चाहते हैं हमारे जो कैंडिडेट है भागचंद सैनी, उसको मंत्री के पद के लिए आए, ये आराधना है हमसे।
नए मुख्यमंत्री से क्या आशा है आपकी?
हाँ, नए मुख्यमंत्री से आशा है कि हमारे को मंत्री बनाया जाए। जी।
और Rajasthan को आगे बढ़ाने में क्या कुछ आप?
आगे आगे बढ़ाने के लिए इसे हमारी आराधना है, बढ़िया चलाए इसको।
तो ये तमाम वो लोग हैं जिनका साफ तौर पर ये कहना है कि नए मुख्यमंत्री से, नई सरकार से इनकी यही आशा और आकांक्षा है कि अब आने वाले समय में Rajasthan कैसे विकास के पथ पर आगे बढ़े, यही अब देखने वाली बात होगी। और Rajasthan की जो तमाम जनता है, यहाँ पर जो मौजूद और जो लोग हैं जो यहाँ शपथ ग्रहण में आए, उनका भी साफ तौर पर कहना है कि Rajasthan की जनता की तरफ से उन्हें पूरा सपोर्ट मिलेगा। लेकिन Rajasthan जहाँ कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं महिला अपराध हो या बेरोजगारों के साथ हुआ धोखा हो पेपर लीक के माध्यम से, <clears throat> या फिर माफ़ कीजिएगा, हम कह सकते हैं किसानों के साथ जो वादा किया गया था वो वादा पूरा ना किया गया। तो ये तमाम भले महिलाएं हैं, पुरुष हैं, किसान हैं, युवा हैं, उन सब की जो आशा है वो कहीं ना कहीं इस डबल इंजन सरकार से बहुत ज़्यादा है। और न सिर्फ मंत्रिमंडल का गठन बल्कि Rajasthan को अब आगे और कैसे उन्नति के पथ पर लेके जाएंगे, ये ज़रूर एक सबसे बड़ी चुनौती नए और भावी मुख्यमंत्री bhajanlal sharma जी के सामने होगी। कुछ और लोग हमारे साथ मौजूद हैं bhajanlal sharma जी की विधानसभा क्षेत्र सांगानेर से, क्या कहना चाहेंगे?
हम सबसे पहले तो मोदी जी को धन्यवाद देना चाहेंगे कि उन्होंने एक साधारण व्यक्ति जो पार्टी के कार्यकर्ता रहे हैं उनको Rajasthan की लगाम सौंपी है और आज जो भजनलाल जी ने शपथ ग्रहण की है मुख्यमंत्री की, उसके लिए उनको बहुत बहुत बधाई व शुभकामनाएं। मैं कहना चाहूँगा पिछले पाँच साल में जो Rajasthan में भ्रष्टाचार, महिला उत्पीड़न, युवाओं के पेपर लीक, छात्राओं को बेरोजगारी जो बढ़ी है उस पर लगाम लगेगा। आप देख सकते हैं कुछ ही दिनों पहले कानून भी धज्जियाँ उड़ाते हुए यहाँ पर जो इस तरह की घटनाएं घट रही है, गोगा मेड़ी जी का जो मर्डर हुआ उसको देख सकते हैं कि यहाँ पे किस तरह की सरकार चल रही थी, उस सब पर लगाम लगाते हुए भजन लाल जी से उम्मीद करते हैं कि वो पूरे Rajasthan का विकास और इस सब चीज़ों पे लगाम लगाएंगे। और आप देखोगे कि वो बिल्कुल ज़मीन से जुड़े हुए जो कार्यकर्ता हैं, आज मुख्यमंत्री शपथ लिए उन्होंने। हम सभी को उम्मीद ही नहीं, भरोसा है कि वो पूरे Rajasthan में विकास, सभी तरह से युवाओं को बेरोजगारी से दूर और छात्रों को एक नई उम्मीद के साथ ये जो पेपर लीक और ये हो रहे हैं उनसे बचाते हुए सबके साथ रहेंगे।
साफ तौर पर जिस प्रकार से कई लोगों से हमने बात की, उनका भी साफ तौर पर यही कहना है कि युवाओं के सामने जो समस्या है, बेरोजगारों के सामने जो समस्या है, महिलाओं की जो समस्या है, किसानों की जो समस्या है, तमाम समस्याओं से नए जो मुख्यमंत्री है भजनलाल जी अपने नई सरकार के साथ, अपने नए मंत्रिमंडल के साथ इन तमाम समस्याओं को दूर करेंगे, बेरोजगारों को रोजगार दिलाएंगे, किसानों को उनका उचित न्याय दिलाएंगे, महिलाओं को जो अपराध जो यहाँ पर लगातार बढ़े उन अपराधों से मुक्ति दिलाएंगे, महिलाओं को सुरक्षा दिलवाएंगे। ऐसी इस जनता की अपने नए मुख्यमंत्री से, इस डबल इंजन सरकार से आशा भी है और आकांक्षा भी है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, जयपुर।